जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं TEACHERS STUDENT HELPER। दोस्तों आज के इस वीडियो में हमने लिया हुआ है baseline test के अंतर्गत kaksha 12vi के रसायन विज्ञान का प्रश्न पत्र, जिस पे हमें 40 प्रश्न दिए हुए हैं और उनका आंसर हमें देखना है। तो सबसे पहले नोट दिया हुआ है, यहाँ पे छात्रा का नाम दिया हुआ है, छात्रा के नाम के बाद यहाँ पर दिया गया है स्कूल का नाम, तो आप ये सभी एंट्री कर लेंगे। उसके बाद फिर देखते हैं हम, नोट दिया गया है, आगे देखना है। तो हम चलिए प्रश्न शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न दिया गया है, इसका सही आंसर हो जाएगा। सबसे पहले प्रश्न का आंसर हो जाएगा डी नंबर। सबसे पहले प्रश्न का आंसर हो जाएगा डी नंबर, ये देखेंगे डी नंबर। फिर आता है प्रश्न क्रमांक दो, प्रश्न क्रमांक दो का सही उत्तर हो जाएगा नमक, रस, वायु, ये सभी। फिर आता है प्रश्न क्रमांक तीन, प्रश्न क्रमांक तीन का सही उत्तर हो जाएगा समांगी प्रकृति का है, तो समांगी प्रकृति का कौन रहता है, बर्फ रहता है। फिर आता है प्रश्न क्रमांक चार, देखेंगे ये प्रश्न क्रमांक चार, इसका सही आंसर हो जाएगा रासायनिक परिवर्तन है, जो कि रासायनिक परिवर्तन क्या है, लोहे में जंग लगना है। फिर आता है प्रश्न क्रमांक पाँच, प्रश्न क्रमांक पाँच में, प्रश्न क्रमांक पाँच में बताया गया है, प्रश्न क्रमांक पाँच का सही आंसर हो जाएगा डी नंबर, ये डी नंबर सोडियम। फिर आता है प्रश्न क्रमांक छः, प्रश्न क्रमांक छः का सही आंसर हो जाएगा परमाणु में नाभिक। फिर आता है प्रश्न क्रमांक सात, प्रश्न क्रमांक सात का सही आंसर हो जाएगा ए नंबर, जो कि इलेक्ट्रॉनों का जो वितरण है वह दो, आठ और तीन होता है एल्यूमिनियम का, है ना। क्योंकि एल्यूमिनियम का जो परमाणु क्रमांक है वह होता है तेरह ए एल, और जो उसका इलेक्ट्रॉनिक वितरण जो रहता है वह दो, आठ और तीन। पहले कोष में दो इलेक्ट्रॉन, दूसरे कोष में आठ इलेक्ट्रॉन और तीसरे कोष में तीन इलेक्ट्रॉन, जो कि सबसे बाहरी कोष में तीन इलेक्ट्रॉन रहते हैं एल्यूमिनियम के। फिर आता है प्रश्न क्रमांक आठ, प्रश्न क्रमांक आठ में सही आंसर हो जाएगा बी नंबर। फिर आता है प्रश्न क्रमांक नौ, प्रश्न क्रमांक नौ का सही आंसर हो जाएगा बी नंबर। यहाँ पे देखेंगे एक तत्व की संख्या, यहाँ पे देखेंगे एक तत्व एक्स में इलेक्ट्रॉनों की संख्या पंद्रह और न्यूट्रॉनों की संख्या सोलह, तो इनमें से जो तत्व है वह कौन सा हो जाएगा, सही प्रदर्शन करेंगे। तो यहाँ पे जो इलेक्ट्रॉनों की संख्या पंद्रह और न्यूट्रॉनों की संख्या सोलह है, तो यह इसका सही आंसर हो जाएगा इलेक्ट्रॉनों की संख्या सोलह वाला जो आंसर है वह सही हो जाएगा, अर्थात एक्स सिक्सटीन, और जो परमाणु भार हो जाएगा वो इकतीस हो जाएगा। फिर आता है प्रश्न क्रमांक दस, प्रश्न क्रमांक दस में देखेंगे, प्रश्न क्रमांक दस यहाँ पे दिया गया है ये, जिसमें प्रश्न क्रमांक दस का सही आंसर हो जाएगा डी नंबर। प्रश्न क्रमांक दस का जो सही आंसर हो जाएगा वो बोर के जो परमाणु मॉडल का सही प्रदर्शन नहीं करता है वो है दो, तीन और आठ, क्योंकि जो बोर का परमाणु मॉडल है वह परमाणुओं को, परमाणु जो क्रमांक है उनको क्रम वाइज बढ़ाता है, क्रम वाइज बढ़ाता है अर्थात उनके परमाणु क्रमांक के अनुसार एक दो तीन चार इस प्रकार से। इसके बाद फिर इसका सही आंसर हो जाएगा प्रश्न क्रमांक दस का सही आंसर हो जाएगा डी नंबर, ये यहाँ पर डी नंबर आ गया ये। फिर आता प्रश्न क्रमांक ग्यारह, प्रश्न क्रमांक ग्यारह का आंसर हो जाएगा सी नंबर। फिर आता प्रश्न क्रमांक बारह का सही आंसर हो जाएगा दो अनुपात एक। फिर आता प्रश्न क्रमांक तेरह का सही आंसर हो जाएगा बेकिंग सोडा। फिर आता प्रश्न क्रमांक चौदह, प्रश्न क्रमांक जो चौदह रहता है, प्रश्न क्रमांक चौदह में देखेंगे ये दांत के एनेमल से संबंधित है, इसका सही आंसर हो जाएगा सी नंबर उदासीन, इस प्रकार से उदासीन। फिर आता प्रश्न क्रमांक पंद्रह, प्रश्न क्रमांक पंद्रह का सही आंसर हो जाएगा आयनिक यौगिक नहीं है एच सी एल। फिर आता प्रश्न क्रमांक सोलह, प्रश्न क्रमांक सोलह का सही आंसर हो जाएगा एल्यूमिनियम, जो कि धातुएं सामान्यतः क्षारीय ऑक्साइड बनाती हैं, जिसका सही आंसर हो जाएगा उभयधर्मी ऑक्साइड बनाती है। एक जो धातु है वह उभयधर्मी ऑक्साइड बनाती है वो है एल्यूमिनियम। फिर आता प्रश्न क्रमांक सत्रह, प्रश्न क्रमांक सत्रह में समजातीय श्रेणी के संबंध नहीं है, तो उसका सही आंसर हो जाएगा सी एच फोर का संबंध नहीं है। फिर आता प्रश्न क्रमांक देखेंगे आप अठारह, जो बेंजीन की संरचना दी गई है उसमें दिया गया है, इनमें से बेंजीन की संरचनात्मक सूत्र है, तो बेंजीन का जो संरचनात्मक सूत्र है वह हो जाएगा अठारह नंबर का ये सी नंबर का है ना, जिसमें डबल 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 बंद रहते हैं। बाकी में देखेंगे सिंगल सिंगल बंद है, एक में ट्रिपल बंद भी है लेकिन वह सही नहीं है। फिर आता है प्रश्न क्रमांक उन्नीस, प्रश्न क्रमांक उन्नीस का सही आंसर हो जाएगा एल कोष पर। कौन सा बाह्यतम दो आवर्त दो के तत्वों के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कोष बाह्यतम है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा एल कोष। के एल एम एन होता है तो सेकंड नंबर जो कोष रहता है वह रहता है एल। फिर आता है प्रश्न क्रमांक बीस, प्रश्न क्रमांक बीस का सही आंसर हो जाएगा सी नंबर अठारह ऊर्ध्वाधर कॉलम जो समूह हैं। फिर आता है प्रश्न क्रमांक इक्कीस, प्रश्न क्रमांक इक्कीस हम देखते हैं, ये प्रश्न क्रमांक इक्कीस का सही आंसर हो जाएगा, देखेंगे प्रश्न क्रमांक इक्कीस का सही आंसर हो जाएगा डी नंबर द्रव्यमान प्रतिशत। फिर आता प्रश्न क्रमांक बाईस का सही आंसर हो जाएगा प्रभावी नाभिकीय आवेश के व्युत्क्रमानुपाती। फिर आता प्रश्न क्रमांक तेईस का सही आंसर हो जाएगा बी नंबर इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान न्यूट्रॉन के द्रव्यमान के बराबर होता है। फिर आता है प्रश्न क्रमांक चौबीस, इसका सही आंसर भी हो जाएगा बी नंबर। फिर आता है प्रश्न क्रमांक पच्चीस, देखेंगे ये आता है प्रश्न क्रमांक पच्चीस, तो इसका सही आंसर हो जाएगा पच्चीस का सही आंसर हो जाएगा ये three P six three D two और फोर एस टू ये कहलाएगा। फिर आता है प्रश्न क्रमांक छब्बीस का सही आंसर हो जाएगा सदैव ऋणात्मक होती है। प्रश्न क्रमांक सत्ताईस आता है जिसमें इसका सही आंसर हो जाएगा ये वाला। फिर आता है प्रश्न क्रमांक अट्ठाईस, उसका सही आंसर हो जाएगा ए नंबर। फिर आता है प्रश्न क्रमांक उनतीस, तो देखेंगे शुष्क बर्फ है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा प्रश्न क्रमांक उनतीस का सी नंबर, ठोस सी ओ टू जो रहती है वह शुष्क बर्फ होती है। फिर आता है प्रश्न क्रमांक तेईस, जो कि प्रश्न दिया गया है पूरा, आप प्रश्न को देख लेंगे। फिर आता है प्रश्न क्रमांक तेईस जो तीस है उसका सही आंसर हो जाएगा D number D S P two समतल वर्ग। फिर आता है प्रश्न क्रमांक इकतीस, इकतीस का सही आंसर है बी नंबर, I P S C नाम जो देखना है उसका। फिर आता है प्रश्न क्रमांक बत्तीस का सही आंसर हो जाएगा डी नंबर वाष्पशीलता। फिर आता है प्रश्न क्रमांक तैंतीस का सही आंसर, तैंतीस का सही आंसर हो जाएगा डी नंबर। फिर आता है प्रश्न क्रमांक चौंतीस का सही आंसर हो जाएगा एरोमेटिक संरचना को चुनिए, तो एरोमेटिक जो संरचना है वह आप देखेंगे कौन सी है एरोमेटिक संरचना, ये चौथे नंबर के। फिर आता है प्रश्न क्रमांक पैंतीस, प्रश्न क्रमांक पैंतीस में देखेंगे आईयूपीएसी पद्धति में नाम कौन से हैं, तो देखेंगे जो संरचना सूत्र दिया गया है इसका सही आंसर हो जाएगा एक नंबर। फिर आता प्रश्न क्रमांक छत्तीस, छत्तीस का आंसर हो जाएगा hydrocarbon B number, B number. फिर आता प्रश्न क्रमांक सैंतीस, प्रश्न क्रमांक सैंतीस का सही आंसर हो जाएगा एल्किल हैलाइड्स, देखेंगे ये एल्किल हैलाइड्स। फिर आता प्रश्न क्रमांक अड़तीस, अड़तीस का सही आंसर हो जाएगा जो क्रियात्मक समूह बताया गया सी ओ ओ आर, कार्बोक्सिलिक अम्ल का सी ओ ओ आर आ जाता है। फिर आता है प्रश्न क्रमांक उनतालीस, प्रश्न क्रमांक उनतालीस का सही आंसर हो जाएगा ट्राइटियम, क्या जाएगा? ट्राइटियम। और फिर आता है प्रश्न क्रमांक चालीस का सही आंसर हो जाएगा बी नंबर। इस प्रकार से चालीस नंबर का सही आंसर हो जाएगा बी नंबर। इस प्रकार से दोस्तों आज का प्रश्न पत्र यहीं कंप्लीट होता है। यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और कमेंट करें कि आपको कौन से विषय का प्रश्न पत्र का हल चाहिए। और आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।